गाइस दिस इस ब्राइन वे स्मार्टफोन ओपो ए 16 और आज भी करने वाली इस फोन की अन्बॉक्सिंग इससे पहले और डी मैंनों ओपो ए 16 का ब्लैक कलर और ब्लू कलर उन दोनों का ही अन्बॉक्सिंग करा है और यह जो कलर है यहां पर रॉयल गूल्ड कलर में देखने क आज के इस वीडियो में करने वाले इसके कलर उन बॉक्सिंग मैं दूंगा आप सब्सक्राइशन वीडियो पसंद आएगा तो लाइक दीजेगा और चैनल पर नए है तो चैनल को ऐसे करके सब्सक्राइब कर लिजेगा फॉस्ट इस फोन का प्राइस है वो आपको 13,490 मिल जाएगा AI triple camera मिलता है HD plus eye care displays के अंदर देखने को मिल जाएगा और फोन का जो variant है 4GB N64 भी मिलता है और इसका जो color है वो आपको royal gold देखने के लिए मिलता है फॉस्ट यहां पर इस फोन के box को open कर लेंगे और फट फट से आने वाल जो box content है इन सब को एक बार देख लेते ह तो I think कि इसके अंदर हम लोगों को यहां पर silicon case और एक SIM ejector tool देखने को मिलता है और आगे बढ़ें तो OPPO A16 रखा मिलता है और यह phone यहां पर royal gold color में देखने को मिल जाएगा यहीं पर और आगे बढ़ते हैं तो एक travel adapter मिलता है तो आपको यहां पर 10 board का मिल जाता है और यह यह USB cable है वो आपको यहां पर C type देखने को मिल जाता है चलिए अब बात करते हैं इस phone के बारे में तो सबसे पहले मैं इसके उपर लगे वे इस wrapper को निकाल लेता हूं ताकि हम लोग देख सके इस phone के design को और यह जो phone है बागे में यहां पर royal gold में है अगर मैं कहूं कि इस phone का जो color है पूरे तरीके से gold देखने को नहीं मिलता है I think rose gold के तरह यह color देखने को मिल जाता है और इससे पहले मैं बता दूँ कि यह जो phone है आपको तीन color में available होता है फर्स्ट इसका जो blue color है पर्ल blue color भो भी काफी interesting color है और इसका जो black color है भो भी आपको काफी बढ़िया और काफी पसंद आने वाला है और यह जो तीसरा है यह दिवाली एडिशन है यह यहां पे gold color में launch करा गया और इसके physical ओपर की बात करें यह जो phone है plastic body से बना है और यहां पे matte design देखने को मिल जाता है यही पे 13MP का triple AI camera देखने को मिलता है यहां पे हम लोगों को side mounted fingerprint देखने को मिलता है और इस phone के bottom side पे 3.5 mm jack लगाने का option यहां पे mic and C type charging port को option मिलता है तो यह 10 watt travel adapter support करता है और यही पे odd port speaker के grill देखने को मिल जाता है और फोन के left hand side की बात करें तो यहां पे हम लोगों को volume rocker keys and dedicated sim tray लगाने का option मिलता है इस phone के top side पे कुछ भी देखने को नहीं मिलता है और यह जो OPPO A16 है एक brand new smartphone है इसका display size आपको 6.5 inch का देखने को मिलता है और इसके अंदर eye caring जैसा display technology को use करा गया है तो आज किसी वीडियो मीट नहीं बात करें क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि मैं अदूँगा आप सब को इस phone का color unboxing अगर आप लोगों को OPPO A16 का dedicated video देखना हो fuller specification के साथ तूपर दिये गया i button पे click करे और वीडियो को full देखे चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe कर ले तो आज के लिए इतना ही मैं फिर मिलूँगा नए वीडियो में नए unboxing gadget के साथ